हेलो दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, बॉडी में सफिशिएंट ब्लड नहीं होने से आपके बॉडी में वीकनेस, काम में मन का ना लगना, कंसंट्रेशन में कमी और अन्य प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ रेयर ब्लड डिजीज भी इसका कारण हो सकता है। दोस्तों, आज हम ऐसे ही एक ब्लड डिसऑर्डर के बारे में बात कर रहे हैं जिसे हीमोफीलिया कहा जाता है। तो आइए जानते हैं कि हीमोफीलिया किस टाइप की बीमारी है और इस बीमारी में क्या होता है। दोस्तों, हीमोफीलिया एक टाइप का ब्लीडिंग डिसऑर्डर है जो जेनेटिकली transmit होता है, यानी यह बीमारी माता-पिता से बच्चों को हो सकती है। आमतौर पर यह disorder male में अधिक पाया जाता है। हीमोफीलिया के कारण बॉडी में blood clotting की process स्लो हो जाती है या रुक जाती है और इसी कारण से हीमोफीलिया से suffering व्यक्ति के शरीर में बहता हुआ blood रुकने में अधिक समय लग जाता है। दोस्तों, इस disease से suffering लोगों में blood clot नहीं होता है क्योंकि उनके blood में एक प्रोटीन की कमी हो जाती है जिसे क्लॉटिंग फैक्टर भी कहा जाता है। हीमोफीलिया के कुछ सीरियस मामलों में शरीर में इंटरनल ब्लीडिंग होने लगता है। ऐसे कंडीशन में व्यक्ति का समय पर इलाज ना होने पर उसकी डेथ भी हो सकती है। यह disease फीमेल के तुलना में male में अधिक देखा जाता है। भारत में जन्मे प्रत्येक 5000 बच्चों में से एक बच्चा हीमोफीलिया से ग्रस्त है, यानी कि हमारे देश में हर साल लगभग 1300 बच्चे हीमोफीलिया के साथ जन्म लेते हैं। दोस्तों, हीमोफीलिया कई टाइप्स के होते हैं जिनमें hemophilia a और hemophilia b प्रमुख है। hemophilia a को क्लासिक हीमोफीलिया के रूप में भी जाना जाता है। यह disease blood में क्लॉटिंग फैक्टर 8 की कमी के कारण होता है। hemophilia type B को क्रिसमस डिजीज के रूप में जाना जाता है। यह क्लॉटिंग फैक्टर 9 के कमी के कारण होता है। हीमोफीलिया के साइन और सिम्टम्स मुख्य रूप से आपके blood में प्रेजेंट क्लॉटिंग फैक्टर के लेवल पर डिपेंड करता है। माइल्ड केस में पेशेंट एक नॉर्मल लाइफ जी सकता है, लेकिन सीवियर केस में पेशेंट में बिना किसी वजह से ही ब्लीडिंग होने लगती है। वैसे हीमोफीलिया के सिम्टम्स में चोट या सर्जरी के बाद ज्यादा ब्लीडिंग होना, बार-बार नाक और स्किन के भीतर ब्लीडिंग होना, मसूढ़ों से ब्लीडिंग होना शामिल है। इसके अलावा कई बार हीमोफीलिया में सिर के अंदर भी ब्लीडिंग होने लगता है। इसमें बहुत तेज सिर दर्द और गर्दन में अकड़न होती है और उल्टी भी आती है। इसके अलावा धुंधला दिखना, बेहोशी और चेहरे पर पैरालिसिस होने के लक्षण भी हो सकते हैं। हालांकि ऐसा बहुत कम मामलों में होता है। दोस्तों, जब आपके बॉडी में ब्लीडिंग होता है तब आपका बॉडी ब्लड सेल्स को कलेक्ट कर एक क्लॉट बना लेता है जिससे ब्लीडिंग रुक जाती है। ब्लड क्लॉटिंग की यह प्रोसेस एक्चुअली blood में प्रेजेंट कुछ क्लॉटिंग फैक्टर के कारण होता है। इस क्लॉटिंग फैक्टर में फैक्टर नंबर 8, 9 और 11 के कमी के कारण हीमोफीलिया होता है। फैक्टर 8 की कमी के कारण से हुए हीमोफीलिया को टाइप ए हीमोफीलिया कहते हैं। इसी तरह फैक्टर 9 की कमी से hemophilia b और फैक्टर 11 की कमी से होने वाले हीमोफीलिया को हीमोफीलिया टाइप सी कहा जाता है। दोस्तों, ज्यादातर हीमोफीलिया पेरेंट्स से बच्चों में आते हैं। इसका मतलब है कि बच्चों को यह disease विरासत में मिलती है। हालांकि जिन लोगों के फैमिली में किसी को हीमोफीलिया की समस्या नहीं है उन्हें भी यह disease हो सकता है। जिन लोगों को बिना किसी फैमिली हिस्ट्री के हीमोफीलिया हो जाता है उसे एक्वायर्ड हीमोफीलिया कहा जाता है। इस तरह के हीमोफीलिया में हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम ही हमारे ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स को नुकसान पहुंचाते हैं। दोस्तों, ऐसा देखा गया है कि लगभग 30% हीमोफीलिया से suffering लोगों के फैमिली में किसी को हीमोफीलिया नहीं था। एक्चुअली इन लोगों के बॉडी में हीमोफीलिया से जुड़े जीन्स में कुछ सडन चेंजिंग आ जाते हैं। जीन्स में इस तरह के सडन चेंजिंग को स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन कहते हैं।
दोस्तों, हीमोफीलिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। ये बॉडी में जीन्स में बदलाव आने के कारण होता है। ये चेंजिंग उन जीन्स में आ सकता है जो पेरेंट्स से हमारे बॉडी में आए हो। हेमोफीलिया के केस में यह डिफेक्टिव जीन्स हमारे एक्स क्रोमोसोम पर होता है, यानी कि यह एक सेक्स लिंक्ड डिजीज है। पेरेंट्स से एक सेक्स क्रोमोसोम बच्चों में आता है। मदर और फादर दोनों के एक्स क्रोमोसोम फीमेल चाइल्ड में पास होता है, जबकि मेल चाइल्ड में मदर एक्स क्रोमोसोम और फादर वाई क्रोमोसोम ट्रांसमिट करता है। यह इंडिकेट करता है कि हेमोफीलिया लगभग हमेशा मेल चाइल्ड को ही अफेक्ट करता है, क्योंकि हेमोफीलिया का यह डिफेक्टिव जीन्स मां से बच्चों में एक्स क्रोमोसोम के माध्यम से आता है, यानी मदर इस डिफेक्टिव जीन का कैरियर होती है। लेकिन जनरली मदर में इस डिजीज का कोई सिम्टम दिखाई नहीं देता। दूसरी ओर यदि उनके क्लॉटिंग फैक्टर काफी कम हो जाए तो कुछ मदर में हेमोफीलिया के सिम्टम देखा जा सकता है। वहीं दूसरी ओर अगर किसी फीमेल चाइल्ड में हेमोफीलिया का जीन आया हो तो उसे हेमोफीलिया नहीं होता, बल्कि वो हेमोफीलिया की कैरियर बन जाती है। इसका मतलब है कि उसके पास एक नॉर्मल और एक एबनॉर्मल जीन होता है। हेमोफीलिया को डायग्नोस करने के लिए प्रमुख रूप से पेशेंट के सिम्टम्स की जांच की जाती है। साथ ही टेस्ट के दौरान डॉक्टर पेशेंट से उसकी मेडिकल हिस्ट्री के बारे में भी पूछ सकता है। इसके अलावा हेमोफीलिया को डायग्नोस करने के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट और क्लॉटिंग फैक्टर टेस्ट भी किए जाते हैं। स्क्रीनिंग टेस्ट एक प्रकार का ब्लड टेस्ट होता है जिसकी मदद से यह पता लगाया जा सकता है कि ब्लड क्लॉटिंग की प्रोसेस सामान्य रूप से काम कर पा रही है या नहीं। वहीं क्लॉटिंग फैक्टर टेस्ट को फैक्टर एसे टेस्ट भी कहा जाता है, जो यह बताता है कि क्लॉटिंग प्रोसेस में कितना समय लग रहा है। इसके अलावा हेमोफीलिया को कंफर्म करने के लिए कई और टेस्ट किए जा सकते हैं, जैसे कि normal platelet count, normal bleeding time, normal prothrombin time, normal thrombin time, clotting factor eight या नाइन का लो लेवल। दोस्तों, हेमोफीलिया का इलाज पूरी तरह से उसके टाइप और सिवियरिटी पर डिपेंड करता है। मिसिंग क्लॉटिंग फैक्टर को रिप्लेस करना ही हेमोफीलिया के इलाज का सबसे अच्छा तरीका माना जाता है। इसके लिए आर्टिफिशियली रूप से तैयार की गई क्लॉटिंग फैक्टर को इंजेक्शन टेक्निक की मदद से पेशेंट के नसों में छोड़ा जाता है। इसके अलावा हेमोफीलिया का सही इलाज की पहचान करने के लिए साइंटिस्ट जीन थेरेपी पर भी काम कर रहे हैं। दोस्तों, प्रत्येक साल 17 अप्रैल को world hemophilia day मनाया जाता है ताकि लोगों को इसके प्रति जागरूक किया जा सके। आज भी इसका सही इलाज ना मिलने से लोगों को कई तरह की प्रॉब्लम्स होती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं हेमोफीलिया के बारे में दी गई यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और यह नॉलेज आपको समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।